हेलो गाइस, स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल professional beauty world में। कैसे हैं आप सब? तो देखिए, आज का हमारा टॉपिक है types of toner. टोनर हमारे लिए बहुत यूज़फुल होते हैं, क्योंकि जब हम टोनर हम हमारे फेशियल के पहले भी हम टोनर्स यूज़ करते हैं, हमारे मेकअप में भी हमारे टोनर्स यूज़ आते हैं, और वैसे भी हम डेली में हमारे टोनर्स यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि टोनर्स डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के होते हैं। तो हम हमारे कैसी प्रॉब्लम है या किस किस लिए हमें टोनर यूज़ करना है वो हम देखते हैं और उसके अकॉर्डिंग हम टोनर परचेस करते हैं। तो आज मैं आपको वही बताऊंगी कि हमें टोनर कौन सा लेना चाहिए, टोनर कितने टाइप्स के होते हैं मेनली, और हमें किस तरह से टोनर चूज़ करना है और कैसे वो हमारी स्किन पर वर्क करते हैं। तो देखिए, बेसिकली जो टोनर के टाइप्स होते हैं वो होते हैं थ्री टाइप्स होते हैं। फर्स्ट होता है हमारा hydrating toners, T R E hydrating toner. Second जो हमारा होता है वो होता है एक्सफोलिएटिंग, एक्सफोलिएटिंग टोनर। और थर्ड जो हमारा होता है वो होता है ट्रीटमेंट टोनर। ये थ्री टाइप्स के टोनर मेनली होते हैं और बाकी टोनर हम घर में भी बना सकते हैं, जो भी हमारे फ्रूट्स का, आ, हमारे जो क्यूकुम्बर होता है, इन सब पुदीना होता है, इन सभी के एक्सट्रैक्ट से हम लोग टोनर बना सकते हैं। लेकिन मेनली जो हमें मिलते हैं वो थ्री टाइप्स के टोनर मिलते हैं। तो देखिए, सबसे पहला है हमारा हाइड्रेटिंग टोनर्स। तो हाइड्रेटिंग टोनर्स जो है ये टोनर हमारी स्किन को हाइड्रेट करते हैं। हमारी स्किन जब हम क्लीजिंग करते हैं उसके बाद में जो हमारी ड्राई स्किन होती है वो थोड़ी सी उसको एक्स्ट्रा हाइड्रेशन की नीड होती है। तो जो ये वाले टोनर है वो हमारी स्किन को हाइड्रेट करते हैं। ये ड्राई स्किन के लिए बहुत अच्छे टोनर्स हैं। हमारी स्किन को ये अंदर से अच्छे से क्लीन करके और उसको हाइड हाइड्रेट करते हैं, उसकी नमी को ये छीनते नहीं है। मेक श्योर जब भी आप टोनर ले रहे हो आपको हमेशा देखना है कि आपका टोनर अल्कोहल फ्री होना चाहिए, क्योंकि अल्कोहल क्या करता है, अल्कोहल हमारे जो स्किन होता है इसकी नमी को छीनता है, हमारे स्किन को डिहाइड्रेट करता है और हमारे स्किन को काला बनाता है। इसलिए मेक श्योर जब भी आप टोनर ख़रीदें आप हमेशा अल्कोहल फ्री टोनर ही ख़रीदें। तो हाइड्रेटिंग टोनर जो है वो हमारे स्किन को हाइड्रेट करने का काम करता है। हमारी स्किन पर जो फ्लैकीनेस होती है, हमारी स्किन जो आ, मतलब हम जब मेकअप करते हैं उससे पहले हमारी स्किन ना थोड़ी सी पैचेज आ जाते हैं, तो हमारी स्किन की जो प्रिपरेशन होती है वो बहुत अच्छे से होगी। तो जो ड्राई स्किन है उसके लिए अगर हम हाइड्रेटिंग टोनर या फिर आप मिस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। हाइड्रेटिंग टोनर्स जो है वो हमारे स्किन को डीप क्लीन करते हैं, हमारे जो स्किन है उसको रिफ़्रेश करते हैं, हमको एकदम फ्रेशनेस मिलती है। हाइड्रेट जब हम मेकअप करते हैं तो उससे पहले हमें आ, बिल्कुल रिफ़्रेश फील होता है। तो इसलिए hydrating toner is best for dry skin. उसके बाद में सेकंड आते हैं हमारे एक्सफोलिएटिंग टोनर्स। एक्सफोलिएटिंग टोनर्स जो है वो हमारे डेड सेल्स को रिमूव करते हैं। हमारे जो क्लीजिंग हम करते हैं उसके बाद में जो भी डर्ट एंड डस्ट हमारे फेस पर रह जाती है उसको ये अच्छे से डीप क्लीन कर देते हैं।
और जो एक्सफोलिएटिंग टोनर्स है, ये हमारे सैलिसिलिक सैलिसिलिक एसिड और ग्लाइकोलिक एसिड बेस्ड प्रोडक्ट से बने हुए होते हैं, जो हमारी oily skin, sensitive skin, combination skin के लिए बेस्ट होते हैं। आप ऑयली स्किन के लिए या फिर कॉम्बिनेशन स्किन के लिए आप ये वाले टोनर्स यूज़ कर सकते हैं। ये हमारी स्किन को अच्छे से एक्सफोलिएट करते हैं, हमारे जो भी आ, हमारे जो भी ओपन पोर्स होते हैं उनको ये श्रिंक करते हैं। आ, क्योंकि जब हम मेकअप करते हैं तो मेकअप से पहले अगर हम ऑयल स्किन पर टोनर यूज़ करते हैं, क्योंकि ऑयल स्किन पर ओपन पोर्स की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है, तो जब हम एक्सफोलिएटिंग टोनर्स यूज़ करेंगे तो जो भी हमारे ओपन पोर्स के कारण हमारी स्किन खुरदरी खुरदरी होती है वो एकदम श्रिंक हो जाते हैं और हमारा मेकअप की एप्लीकेशन बहुत अच्छे से होती है। तो ये हमारे स्किन को बहुत अच्छे से क्लीन करते हैं, हमारी स्किन पर जो भी डर्ट डस्ट होती है उसको ये अच्छे से क्लीन करते हैं, हमारे पोर्स को ये अच्छे से क्लीन करते हैं और जो हमारे फाइन लाइंस होती हैं उनको भी हमारे एक्सफोलिएटिंग टोनर्स बहुत हद तक मिनिमाइज़ करते हैं। तो आप जो नॉर्मल स्किन है, ऑयली स्किन है, कॉम्बिनेशन स्किन है, उस पर हम लोग एक्सफोलिएटिंग टोनर्स यूज़ कर सकते हैं, बट हमें इसको ड्राई स्किन और सेंसिटिव स्किन पर यूज़ नहीं करना है, क्योंकि ड्राई स्किन और सेंसिटिव स्किन को ये वाले टोनर्स इरीटेट कर सकते हैं। उसके बाद में थर्ड हमारा आता है ट्रीटमेंट टोनर्स। ट्रीटमेंट टोनर्स जो होते हैं वो हमारे स्किन की प्रॉब्लम के लिए वर्क करते हैं। देखिए क्या होता है, हमारी स्किन पर ना बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती है। हमारी स्किन में जैसे आ, किसी को ब्राइटनिंग इफेक्ट चाहिए होता है तो ब्राइटनिंग इफेक्ट के लिए ब्राइटनिंग टोनर्स आते हैं जिनमें विटामिन सी होता है। तो विटामिन सी बेस्ड टोनर हमारी स्किन को ब्राइटनिंग लुक देते हैं, हमारी स्किन को ब्राइट करते हैं। वैसे ही पोर मिनिमाइजर टोनर्स आते हैं जो हमारे पोर्स को मिनिमाइज करते हैं। देखिए एक एग्जाम्पल मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए ये है मेरा एक डेली पोर मिनिमाइजिंग टोनर काया का। इसको आप देख सकते हैं, इस पर मेंशन किया हुआ है alcohol free with witch hazel cucumber extract for all skin type. तो जो ये हमारे ट्रीटमेंट टोनर्स होते हैं ऑल स्किन टाइप्स के अकॉर्डिंग होते हैं, क्योंकि हमें देखना है कि स्किन की प्रॉब्लम क्या है, उसी के अकॉर्डिंग हमें ट्रीटमेंट टोनर्स यूज़ करने हैं। तो देखिए मैंने जैसा पहले बताया कि हमें मेक श्योर करना है कि अल्कोहल फ्री होना चाहिए हमारा टोनर, क्योंकि अल्कोहल हमारी स्किन को ब्लैक करता है, हमारी स्किन की नमी को कम करता है। ऐसे ही ट्रीटमेंट टोनर्स जो होते हैं वो हमारी एंटी एजिंग को भी बैलेंस करते हैं, क्योंकि हमारी जो एज के अकॉर्डिंग हमारे फाइन लाइंस वगैरह आती हैं उसको भी बैलेंस करने का काम करते हैं, हमारे पीएच लेवल को ये बैलेंस करते हैं। और जो विटामिन सी आता है उनसे हमारा ब्राइटनिंग लेवल अप होता है। तो आप कोई भी ट्रीटमेंट टोनर अपनी स्किन की प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग आप परचेज कर सकते हैं। तो देखिए हमारे हो गए, फर्स्ट होता है हमारा हाइड्रेटिंग टोनर जो हमारी ड्राई स्किन के लिए होता है, सेकंड हमारे एक्सफोलिएटिंग टोनर्स होते हैं जो हमारी कॉम्बिनेशन स्किन, नॉर्मल स्किन और ऑयली स्किन के लिए होते हैं, और थर्ड हमारे ट्रीटमेंट टोनर्स होते हैं जो हमारे ऑल स्किन टाइप्स के लिए होते हैं। उसके बाद में हम टोनर घर पर भी बना सकते हैं। देखिए अगर आपके पास कोई टोनर नहीं है तो आप सिर्फ गुलाब जल, गुलाब जल एक बहुत अच्छा टोनर है, गुलाब जल को आप एज ए टोनर यूज़ कर सकते हैं।
बहुत अच्छा वो वर्क करता है, आपको कोई और टोनर लेने की नीड नहीं है, तो आप वो ले सकते हैं, या फिर अगर आपके पास टोनर नहीं है तो आप नॉर्मल टैप वाटर भी यूज़ कर सकते हैं। तो बेसिकली हमारे थ्री टाइप्स के टोनर होते हैं, और जो भी फिर हमारे टोनर्स होते हैं, हमारे जो भी आ, हम घर में भी बना सकते हैं, हम खीरे का बना सकते हैं, हम पुदीने का बना सकते हैं, हम बहुत टाइप्स के बना सकते हैं। तो वो हमारे इन्हीं में से हमारे जो इनके पैटर्न होते हैं वही होते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.